कि इतने में वहां से एक कालू कौवा गुजर रहा होता है। कालू कौवे की नजर मानो चिड़े की जमा की हुई लकड़ियों पर पड़ती है। कालू कौवा उन लकड़ियों के पास जाता है।
वाह भाई वाह, क्या मस्त घर बना हुआ है। लेकिन ये घर पहले तो मैंने यहाँ पर नहीं देखा। लगता है किसी पक्षी ने नया घर बनाया है ये। और यहाँ पर तो घर बनाने की कितनी अच्छी अच्छी लकड़ियाँ भी हैं। मैं ये सारी लकड़ियाँ चोरी कर लेता हूँ, क्या पता चलेगा किसी पक्षी को। वैसे भी बारिशों का मौसम आने ही वाला है, मुझे अपना घर तो बनाना ही है। चलो मैं ये लकड़ियाँ ले जाकर अपना घर बना लेता हूँ, मेरी रानी कौवी भी खुश हो जाएगी।
कालू कौवा वे लकड़ियां चोरी करने ही जा रहा होता है कि इतने में वहां पर मीनू चिड़िया आ जाती है।
कालू कौवे, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? और हाँ कालू कौवे, तुम तो मेरी ये लकड़ियाँ चुरा कर ले जा रहे थे। वो तो अच्छा हुआ मैं यहाँ पर आ गई, वरना तुम तो मेरी ये लकड़ियाँ चुरा कर ही ले जाते। अरे ये मानो चिड़ा कहाँ चला गया? उसे लकड़ियों को ऐसे छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। ये कालू कौवा तो अभी मेरी लकड़ियाँ चोरी ही कर रहा था।
मीनू चिड़िया, क्या बिला वजह मुझ पे ये घिनौना इल्जाम लगा रही हो? मैं तुम्हारी कोई लकड़ियाँ चोरी नहीं कर रहा था, मैं तो बस तुम्हारी लकड़ियाँ ऐसे ही देख रहा था। वैसे मीनू चिड़िया, क्या ये लकड़ियाँ तुम्हारी हैं? ये लकड़ियाँ तुमने जमा की हैं?
हाँ हाँ कालू कौवे, ये लकड़ियाँ मेरी हैं और ये जो घर बना हुआ है ये घर भी मेरा है। कालू कौवे, तुम्हें पता है मैं एक नया व्यापार शुरू कर रही हूँ। कालू कौवे, बारिशों का मौसम आने ही वाला है, इसीलिए मैं इस पेड़ पर काफी सारे घर बना रही हूँ और मैं ये घर बनाकर पक्षियों को बेच दूंगी। इससे मेरा काफी ज्यादा मुनाफा होगा।
मान गया मीनू चिड़िया मैं तुम्हें, तुम हर साल कोई ना कोई व्यापार करती हो जिससे तुम्हारा काफी सारा मुनाफा होता है। वैसे मीनू चिड़िया, ये तो बताओ, तुम घर बना लोगी तो एक घर कितने में बेचोगी?
कालू कौवे, ये तो मैंने अभी नहीं सोचा है। जब मैं सारे घर बनाकर तैयार कर लूंगी तो मैं सभी पक्षियों को बता दूंगी। कालू कौवे, अगर तुम्हें भी मुझसे घर खरीदना हो तो मुझे बताना।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है मीनू चिड़िया, अगर मुझे तुमसे घर खरीदना होगा तो मैं तुम्हें बता दूंगा।
इतना कहकर वे कालू कौवा वहां से चला जाता है।
रानी, तुम्हें पता है मीनू चिड़िया इस साल अपना एक नया व्यापार कर रही है।
हैं कालू जी, ये तो मुझे पहले से ही पता था कि मीनू चिड़िया बहुत मेहनती है। वे इस साल भी कोई ना कोई नया व्यापार करेगी। वे तुम्हारी तरह थोड़ी ना है कि वे काम चोरी से बस पूरा दिन अपने घर में आराम ही करती रहे। मेरे तो भाग ही फूट गए जो मेरी शादी तुम जैसे काम चोर पति से हुई है। अच्छा खासा मेरी माँ मेरी शादी बबलू कौवे से करा रही थी और फिर तुमने आकर मेरी माँ को झूठ मूठ कहा कि तुम्हारे पास बहुत दौलत है, तुम बहुत अमीर हो। मेरी बेचारी मासूम माँ तुम जैसे कौवे की बातों में फंस गई और उसने मेरी शादी तुम जैसे काम चोर कौवे के साथ करा दी।
रानी, तुम तो ऐसे बोल रही हो जैसे तुम्हारी माँ तो बहुत ही अमीर थी, तुम भी तो कितनी गरीब थी। और हाँ रानी, तुम भी तो कितनी कामचोर हो, तुमने कभी जिंदगी में भोजन जमा किया है जो तुम मुझे बोलती हो?
कालू जी बस, अब मैं अपना और अपमान नहीं सहूंगी। अब मैं जा रही हूँ अपनी माँ के यहाँ। जब तुम मीनू चिड़िया जैसे मेहनती हो जाओगे जब ही मैं वापस अपने घर आऊंगी।
रानी कौवी गुस्सा होकर अपने मायके चली जाती है।
अरे रुको तो रानी, अरे रुक जाओ। अरे ये इस मीनू चिड़िया की वजह से मेरी रानी कौवी मुझे छोड़कर चली गई। इस मीनू चिड़िया को तो मैं छोड़ूंगा नहीं। इस मीनू चिड़िया को तो मैं ऐसा सबक सिखाऊंगा कि यह मीनू चिड़िया जिंदगी भर याद रखेगी। पर मैं अब क्या करूं, मैं इस मीनू चिड़िया को कैसे सबक सिखाऊं?
कालू कौवा कुछ देर सोचता है तो कालू कौवे के दिमाग में एक शातिर योजना आ जाती है।
हाँ, अब देखो मैं क्या करता हूँ। अब देखो मैं उस मीनू चिड़िया को कैसे सबक सिखाता हूँ।
फिर कुछ दिनों के बाद एक दिन कालू कौवा मीनू चिड़िया के पास चला जाता है। कालू कौवा उस पेड़ के नीचे आ जाता है जहाँ पर मीनू चिड़िया अपने घर बना रही थी। कालू कौवा उस पेड़ के नीचे आकर कब्र बना देता है और वे फिर मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
मीनू चिड़िया, तुम इस पेड़ पर घर क्यों बना रही हो? ये पेड़ मेरा है, ये पेड़ मेरे पूर्वजों का है और इस पेड़ पर मेरे दादाजी रहते थे। यकीन नहीं होता तो तुम इस पेड़ के नीचे जाकर देखो, इस पेड़ के नीचे मेरे दादाजी की कब्र है। मेरे दादाजी को मरने के बाद इस पेड़ के नीचे जमीन में दफन किया गया था। मीनू चिड़िया, अभी यहाँ से चली जाओ, ये पेड़ मेरे पूर्वजों का है, इसीलिए ये पेड़ मेरा है, तुम यहाँ से चली जाओ।
कालू कौवे, ये बात तुम्हें मुझे पहले बतानी चाहिए थी। अब तो मैंने इस पेड़ पर काफी सारे घर बना लिए हैं, मेरी मेहनत तो जाया हो जाएगी।
मीनू चिड़िया, ये सब मुझे नहीं पता, ये सब पहले तुम्हें सोचना चाहिए था। अगर अभी तुम यहाँ से नहीं गई तो मैं मिट्ठू महाराज के पास जाऊंगा और उनसे जाकर मैं तुम्हारी शिकायत करूंगा।
मीनू चिड़िया मिट्ठू महाराज का नाम सुनकर थोड़ा डर जाती है और बेचारी मीनू चिड़िया अपने मानो चिड़े को लेकर वहां से चली जाती है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों को इस कहानी का तीसरा भाग देखना है तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं।